गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम अपना हिस्ट्री का एग्ज़ाम pattern discuss करेंगे। हमारा जो हिस्ट्री का पेपर होगा बेटा, वो सिक्स पार्ट्स में डिवाइडेड होगा। Section A B C D E और एफ़ जो हमारा फ़र्स्ट सेक्शन है, उसमें हमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिलेंगे। मतलब उसमें हमारे पास चार ऑप्शंस होंगे और हमें चार ऑप्शंस में से कोई से एक सही ऑप्शन पे टिक लगाना है। ठीक है? इसमें हमें सिक्सटीन क्वेश्चंस दिए जाएँगे, जिसमें से हमें सिर्फ़ कोई भी पंद्रह क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं और हर क्वेश्चन एक नंबर का होगा। फिर सेक्शन बी सेक्शन बी में बेटा हमारे पास सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस आएँगे मतलब कि हमें कोई एक अनुच्छेद दिया जाएगा जो हमारे बुक में से, हमारे लेसन में से होगा। फिर उन, जैसे एक अनुच्छेद हमें दिया उस एक अनुच्छेद में से हमसे चार क्वेश्चन पूछे जाएँगे, जिनमें से कोई से भी तीन हमें अटेम्प्ट करने हैं। इस तरीके से हमें तीन क्वेश्चंस मिलेंगे, question number seventeen, question number eighteen, question number nineteen. तीनों अलग अलग अनुच्छेद पर आधारित होंगे और हर अनुच्छेद के नीचे चार क्वेश्चन हमें मिलेंगे, जिसमें से कोई से भी तीन हमें अटेम्प्ट करने हैं। हर क्वेश्चन हमारा question number seventeen three marks, question number eighteen three marks, question number nineteen three marks. इस प्रकार से ये सेक्शन बी हमारा नाइन मार्क्स का बनता है। उसके बाद सेक्शन सी, इसमें हमसे शॉर्ट क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। चार क्वेश्चंस हमें मिलेंगे, question number twenty, twenty one, twenty two, twenty three. हर क्वेश्चन तीन नंबर का होगा और इसमें हमें ये ध्यान रखना है कि हम सौ शब्दों से ज़्यादा आंसर में ना लिखें। फिर सेक्शन डी, ये लॉन्ग क्वेश्चंस से रिलेटेड सेक्शन है, इसमें सारे दीर्घ क्वेश्चन आंसर्स हैं। इसमें हमें तीन क्वेश्चंस मिलेंगे, question number twenty four, twenty five, twenty six. हर क्वेश्चन एट मार्क्स का होगा और इसमें हमें ये ध्यान रखना है कि हमारा जो आंसर है वो थ्री फिफ्टी वर्ड्स से ज़्यादा ना हो। फिर हमारा सेक्शन ई, सेक्शन ई में दोबारा सोर्स बेस्ड है, यानी कि हमें एक अनुच्छेद दिया जाएगा जो कि हमारी बुक, हमारे लेसन्स में से ही होगा। इस तरह हमें तीन क्वेश्चन मिलेंगे, यानी कि तीन अनुच्छेद मिलेंगे, question number twenty seven, twenty eight, twenty nine, और उसके अंदर से फिर हमसे क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। ये हर क्वेश्चन पाँच नंबर का होगा। इस प्रकार से सेक्शन ई हमारा पंद्रह मार्क्स का बनता है। और सबसे लास्ट सेक्शन एफ, इसमें हमसे मैप के बारे में हमसे सवाल किया जाएगा। हमसे हमें कुछ भी साइट्स दिए जाएँगी, हमें उसमें मैप में मार्क करनी होंगी और ये जो सेक्शन है हमारा ये पाँच नंबर का होगा। इस तरीके से ये जो पूरा का पूरा आपका हिस्ट्री का एग्ज़ाम है, क्वेश्चन पेपर है, ये एटी मार्क्स का बनता है। ठीक है बेटा, तो इस हिसाब से आप लोग अपनी तैयारी करेंगे।